उत्राखन का अंकिता भंडारी हत्याकान जिसने पूरे देश को हिला कर रग दिया था जब पैसो के घमन में एक नीता के बिगड़े हुए बेटे ने अपने सपने पूरे करने वाली मासूम लड़की को मौत के घाड उतारा था उत्राखन के चर्चित इस हत्यकान में तीन आरोपियों के खिलाब S.I.T. ने चार्चीट अब दाखिल कर दी है मेडिये रिपोर्ट्स के मताबिक S.I.T. ने पांसो पन्ने की चार्चीट में सो गवा बनाए है महीं 30 से ज्यादा दस्तवेजी साक्षे भी शामिल किये गए है आपको बता दें कि 22 दिसम्बर को आरोपियों की गिरफदारी के करीब 3 महीने पूरे हो रहे है इस से पहले चार्चीट दाखिल होनी जरूरी थी इसके बाद अब मुकदमे का ट्राइल शुरू होगा गौरतलब है कि अब इस मामले में आरोपियों का नार्को टेस्ट किया जाएगा जाज कर रही SIT ने तीन आरोपियों का नार्को टेस्ट के लिए कोट में दरख्वास लगाई थी जिस पर कोट ने सुनवाई के लिए अगली डेट दे दी है और अब इस मामले में 22 दिसमबर को सुनवाई होगी रिपोर्ट के मुताबिक मुक्या आरोपी पुलके तारिया ने नार्को टेस्ट के लिए अपनी सहमती दे दी है हलाकि कोट की मंजूरी के बाद ही उसका नार्को टेस्ट होगा आरोपी पुलके तारिया ने कोट से ये भी दरख्वास की है कि नार्को टेस्ट की पूरी वीडियोग्राफिक की जाए वहीं आरोपी सौरब ने नार्कोटेस्ट की सहमती के लिए कोट से 10 दिन का वक्त मांगा है वहीं आरोपी अंकित ने किसी भी प्रकार की सहमती या सहमती के लिए कोई भी जवाब कोट में पेश नहीं किया है जिसको देखते हुए अब कोट ने 22 दिसम्मर की डेट सुनश्टित की है और अगली डेट पर ही नार्को टेस्ट पर फैसला आएगा वही माना जा रहा है कि नार्को टेस्ट से वी आईपी के चेहरे से परदा भी उठ सकता है साथी के सवाल SIT के है उनके जवाब भी मिलने की उमीद है अंकिता हथ्यकान केस में जिस वी आईपी केस्ट के चलते पूरे मामले का ताना बाना आरोपियों ने गुना और अंकिता की हत्या की थी उस वी आईपी के चेहरे से भी अभी तक जाज करें SIT परदा नहीं उठा सकी है जिसके लिए अब आरोपियों का नार्को टेस्ट करवाने के लिए SIT ने कोट से दरख्वास की थी आपको बता दे कि अंकिता हत्यकान मामले में तीन महीने 18 दिसम्बर को होने जा रहे हैं जिस से पहले जास्टीम कोट में चार्चीट पीश करेगी मामले में EDG Law and Order V. Murugation का कहना है कि नार्को टेस्ट के मामले में 25 दिसम्बर को फैसला आएगा और अभी तक कुलकित नहीं नार्को टेस्ट के लिए सहमती दी है प्योर रिपूब क्राइम तक झाल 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 झाल